हाय दोस्तों, आज की इसी वीडियो में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि बहुत ही छोटे से penny stock के बारे में। जी हाँ दोस्तों, penny stock का प्राइस आप देख सकते हैं कितना, सिर्फ फिफ्टीन रुपये है, जो कि ये जो penny stock है आगे चलकर एक multibager रिटर्न दे सकता है, क्योंकि फंडामेंटल स्टॉक बहुत ही अच्छा है। हर कुछ पैरामीटर के अंदर कंपनी बहुत ही शानदार बेहतरीन देखने को मिलेगा। कंपनी जो है फाइनेंशियल सेक्टर से बिलोंग करता है। इनका जो प्योर कंपनी है बहुत ही बड़े बड़े दिग्गज कंपनी है, जैसे कि बजाज फिनसर्व हो गया, एस बी आई कार्ड हो गया, तो बहुत ही बड़े बड़े कंपनियां जो है इनके प्योर कंपनी में देखने को मिलेंगे। लेकिन उसके सामने दोस्तों ये जो कंपनी है बहुत ही छोटा सा है, सिर्फ उन्नीस बीस करोड़ का मार्केट वैल्यूएशन है। तो आप समझ सकते हो ऐसे जो मार्केट वैल्यूएशन होते हैं इजीली मैनिपुलेशन भी होते हैं और ऐसे मार्केट वैल्यूएशन आगे चलकर एक multibager हो सकते हैं। तो कंपनी जो है फाइनेंशियल स्टेटस में और शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, तो बिजनेस में सब कुछ चीज़ें में कंपनी अच्छा है। और ये penny stock के अंदर दोस्तों मैं आपको बता दूं, ऐसे penny stock के अंदर जब भी आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए जाते हो तो penny stock की तरह ट्रीट कीजिए, जैसे कि आपका कैपिटल जो रहेगा वो भी penny stock यानी कि पेनी अमाउंट की तरह रहेगा। तो सोच समझ के दोस्तों ऐसे स्टॉक के अंदर आप इन्वेस्टमेंट करिएगा, जो कि ऐसे स्टॉक के अंदर आपका जो रिस्क होता है आपके रिस्क से ज़्यादा रिवार्ड मिलता है। यानी कि अगर आपका एक रुपये का रिस्क रहेगा तो वहाँ पर रिवार्ड आपको दो रुपये का रहेगा। तो ऐसे कुछ स्ट्रैटेजी ऐसे स्टॉक के अंदर आप अप्लाई कर सकते हैं। ये जो penny stock है बहुत ही शानदार मुझे लग रहा है। तो चाहे तो आप अपने तरफ से भी आप अच्छे से एनालिसिस करके करिएगा कोई भी एक्टिविटी करने से पहले। पहले दोस्तों मैं ये सारे हेडलाइन दे देना चाहूँगा। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आपको मैं बता देना चाहूँगा, इस चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट किए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा, बेल का आइकन प्रेस करके दोस्तों। और उसी के साथ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक comment शेयर जरूर कर लीजिएगा। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले प्राइस एक्शन देख लेते हैं। तो पिछले फाइव ट्रेडिंग सेशन में स्टॉक यहाँ पर जिग जाग पे चल रहा है, ना ऊपर जा रहा है ना नीचे आ रहा है। यहाँ पर स्टॉक जिग जाग पे आपको मूव करता हुआ देखने को मिलेगा। और पिछले एक महीने के अंदर स्टॉक ने लगभग टेन परसेंट का रिटर्न दिया है। तो आगे आपको स्टॉक का नाम भी बताएंगे, तो वीडियो को दोस्तों बिना स्किप के एंड तक जरूर देखते रहें। जैसे कि यहाँ पर जो एक महीने का चार्ट पैटर्न काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल एक ही रेंज के अंदर देखने को मिलेगा। और यहाँ पर स्टॉक जो है लगभग ब्रेकआउट की जोन पर आ चुका है। यहाँ से स्टॉक अगर ब्रेकआउट करता है फिर इसमें एक बहुत ही शानदार तेज़ी देखने को मिल सकता है। और बात करें पिछले छः महीने की तो थर्टी परसेंट का गिरावट है। तो यहाँ पर आप बोलोगे स्टॉक तो अभी तक तो नेगेटिव में है, फिर आप कैसे बोल रहे हो स्टॉक आगे चलकर multibager रिटर्न दे सकता है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, स्टॉक जब नीचे होता है यहाँ पर खरीदने के लिए एक बाइंग जोन बनता है, जो कि आगे जब तेज़ी बनाएगा फिर आपको एक अच्छा खासा multibager रिटर्न दे सकता है। जैसे कि पिछले छः महीने में स्टॉक ने कंसोलिडेशन ही दिखाया है इसी रेंज के अंदर। और स्टॉक जब ब्रेकआउट करेगा, ये सारे रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि रेजिस्टेंस लेवल कहाँ पर है, 15 के बाद दोस्तों 20, 20 के बाद 30, तो 30 के प्राइस रेंज तक स्टॉक अगर आ जाता है तो फिर आपका इन्वेस्टमेंट जो रहेगा यहाँ पर डबल हो सकता है। और बात करें पिछले एक साल की, एक साल के अंदर 83% का रिटर्न है दोस्तों। इतना बड़ा फॉल होने के बाद भी स्टॉक ने एक साल के अंदर 83% का रिटर्न दिया है। और बात करें पिछले पाँच साल की, पाँच साल के अंदर भी स्टॉक नेगेटिव में है। तो ऑल टाइम पे बात करें, ऑल टाइम पे स्टॉक ने 48% का रिटर्न यानी कि नेगेटिव रिटर्न दिया है। तो अभी तक स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न आपको देखने को मिलेगा, लेकिन स्टॉक का जो चार्ट पैटर्न है एक रेंज बाउंड में स्टॉक ट्रेड करता हुआ देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ से स्टॉक ने बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट लिया है, यहाँ से स्टॉक नीचे नहीं गिरा है और यहाँ से भी स्टॉक नीचे नहीं गिरेगा और यहाँ से स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा बाउंस बैक देखने को मिलेगा। जब ये स्टॉक के अंदर रैली होगा दोस्तों, फिर ये स्टॉक का प्राइस थर्टी, फिर थर्टी फाइव, फिर फोर्टी के लेवल तक जाता हुआ देखने को मिलेगा। तो स्टॉक का नाम क्या है देख लेते हैं दोस्तों। स्टॉक का नाम Real Touch Finance लिमिटेड। सिर्फ यहाँ पर नाम देखकर स्टॉक वीडियो को मत छोड़िए, आगे फंडामेंटल भी देख लीजिए स्टॉक कैसा है, फिर उसके बाद आप अपनी तरफ से डिसाइड करिएगा इन्वेस्टमेंट करना है या फिर अवॉइड करना है। तो चलते हैं दोस्तों फंडामेंटल के ऊपर। तो फंडामेंटल्स में दोस्तों कंपनी का प्योर कंपनी कौन कौन है, बजाज फिनसर्व है, बजाज फाइनेंस है, एस बी आई कार्ड है, तो बहुत ही बड़े बड़े H D F C A M C का भी नाम है, बजाज होल्डिंग है। तो इनके सामने दोस्तों एक कंपनी कुछ भी नहीं है। मैं आपको बता दूं इनके इनके सामने दोस्तों इनका प्राइस और मार्केट वैल्यूएशन देखिए और एक कंपनी का मार्केट वैल्यूएशन और प्राइस देखिए, कुछ भी नहीं है। फिर भी दोस्तों आगे चलकर स्टॉक ने काफ़ी ज़्यादा multibager रिटर्न दे सकता है। तो मार्केट वैल्यूएशन सिर्फ 19 करोड़ का है, जो कि लगभग 20 करोड़ के आसपास है। और कंपनी जो है लोन प्रोवाइड करता है दोस्तों, बहुत ही शानदार कंपनी है। जैसे कि स्टॉक का जो पी है 14 पे है और 52 के अंदर भी स्टॉक ने बहुत ही शानदार रिकवरी दिखा चुका था और स्टॉक ने गिरते गिरते सेवन रुपये के नीचे आ चुका था। और बात करें आर सी आर की, R C R positive में है फाइव परसेंट फोर परसेंट और ई पी एस कंपनी का अच्छा है वन रुपये के ज़्यादा है दोस्तों। इंडस्ट्री के पी ट्वेंटी फाइव यानी स्टॉक को भी अंडर वैल्यूड में मिल रहा है। और प्लेस परसेंटेज दोस्तों सत्रह रुपये से ज़्यादा है, यानी कि स्टॉक के अंदर और भी पोटेंशियल है तेज़ी होने का। और रिजर्व कंपनी के पास अच्छा है 23 करोड़ का। और डेट बात करें, डेट यहाँ पर जीरो है, कोई भी कर्जा कंपनी के ऊपर नहीं है। तो आप समझ सकते हो कंपनी यहाँ पर बहुत ही शानदार है। और बात करें फाइनेंशियल स्टेटस की, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस में कंपनी जो है पिछले क्वार्टर में बहुत ही शानदार सेल्स किया है और मार्च के क्वार्टर से बहुत ही शानदार तेज़ी देखने को मिला है। 39 लाख से बढ़कर यहाँ पर वन करोड़ क्रॉस कर चुका है और नाइन लाख का प्रॉफिट यहाँ पर फोर्टी लाख हो चुका है। तो आप समझ सकते हो यहाँ पर कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर रहा है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस में ग्रोथ जो है यहाँ पर ठीक ठाक ठीक ठाक मतलब बहुत ही शानदार देखने को मिलेगा। मार्च 2011 का रिकॉर्ड आप देख लीजिए, सिर्फ दो लाख का सेल्स किया था और अभी कितना दोस्तों बढ़कर लगभग ढाई करोड़ के आसपास आ चुका है और टीटीएम में ढाई करोड़ को क्रॉस कर चुका है। और नेट प्रॉफिट भी पहले कितना हो रहा था, यहाँ पर लॉस कर रहा था सेवन लाख, और अभी दोस्तों बहुत ही शानदार वन करोड़ से यहाँ पर ज़्यादा हो चुका है, वन पॉइंट फोर फाइव करोड़। तो आप आप समझ सकते हो यहाँ पर तेज़ी जो है सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ में बहुत ही शानदार हो चुका है। लेकिन स्टॉक प्राइस ये जार उतना शानदार परफॉर्मेंस नहीं किया है जो कि आगे होना बाकी है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न पर भी कंपनी अच्छा है, जैसे कि प्रमोटर के पास यहाँ पर कितना होल्डिंग है 54 परसेंट और पब्लिक के पास 45 परसेंट। और प्रमोटर की अगर बात करें कौन है दोस्तों, ultra plus housing estate limited, जो कि एक बहुत ही शानदार बेहतरीन कंपनी है। तो चाहे तो दोस्तों आप अपने तरफ से अच्छे से एनालिसिस करके ऐसे स्टॉक के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं बहुत ही छोटे से अमाउंट के साथ। तो टेक्निकली भी आप देखोगे, टेक्निकली 50 डे और 200 डे मूविंग एवरेज से अभी ब्रेकडाउन ले चुका है। जैसे ही यहाँ पर 50 डे मूविंग एवरेज से ब्रेकआउट करेगा तो स्टॉक को दोस्तों नहीं रोका जा सकता, बहुत ही शानदार तेजी इसमें देखने को मिल सकता है। कम से कम स्टॉक का प्राइस तो 20 के लेवल जरूर टच करेगा, फिर उसके बाद 30 का लेवल, अगर यहाँ से स्टॉक ब्रेकआउट करता है फिर 30 का लेवल देखने को मिल सकता है। तो कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले दोस्तों आप भी अपने तरफ से अच्छे से एनालिसिस कर लीजिए। ये वीडियो सिर्फ आपके एजुकेशनल पर्पजेस के लिए था। तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, तो मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।